तो आज एक आपको एक ऐसी बात में करने जा रहा हूं कि जो लाइफ से आपके जिन्दगी में बहुत फरक पड़ जाएगा और वह है जिन्मेदारी की शक्ति जिन्मेदारे की टाकत क्या होता है कि हम हमारे जिन्देगे में कभी भी अच्छा हो गया Yakita है और अच्छा नहीं हूआ या काम नहीं हुआ तो बोलते हुं वह किह उसने किया उसने किया ऐसा हम बूलते रहते यह जब काम करते नहीं है तो हम लोगों को दोश देते हैं ब्लेम करते हैं लोगों को बोलते कि नहीं वो तो मैंने किया ही नहीं है और एक दुसरे के तरफ उगलियां उठाते रहते मतलब क्या है कि मैं दोशी नहीं हूँ, मैं परावर हूँ, मैं दोशी नहीं हूँ, मैं सभी हूँ, वो दोशी है, उसने वैसा किया तो जब हम बोलते कि कोई भी जहां भी आप हो, अपने जिन्दगे में जहां भी हो, वहां उसकी जिम्मेदारी लो जो भी कुछ हो रहा है तो हम क्या करते है कि जब कुछ कुछ भी होता है तो हम बोलते परिसिती से ऐसा हुआ परिसिती के वज़े से ऐसा परिसिती में ऐसा है समझा आप लेट आ गए लेट आगे तो हम क्या बोलते कि नहीं वह बारिश आगे करके मैं लेट आगे तो आपने बारिश को दिया आप अप क्या ही लेड़ गया आप ने इधनी केल लिया कि यह तो बारिश भी आ गई आगे अपन इसमें पे आजाएंगे ने में लेड़ कियूंकि मेरी भेहिकल खराब होगे मेरी खराब हो गे मेरी बाइक कराब हो गया है बसक्ते कि नाहे है जो जिम्मेदारी में आप जो भी कुछ हो रहा है मेरी जिन्दगी में जो भी घटित हो रहा है जैसे भी जिन्दगी चल रही है तो उसका कारण मैं हूँ वो मेरी बज़े से हो रहा है तो वैसा जोलाो यह किसी को पर आपने उंगलियां उठाने की नहीं कि इसको ऐसा बोलने के ने कि तू जिम्मेदार है वह वहला ने खुद ने ऐसा बोलना मेरे वज़े से ऐसा हुआ है तो फिर क्या होता है कि फिर आपकी जिंदगी आप जैसा बोलेंगे वैसी चलेंगे ना कि आप कहें कि इसको परिसिती को दोश देंगे उसमें कि नहीं परिसिती के वज़े ऐसा हुआ है यूजिली क्या हो गया है कि समझो पत्ति पत्नी में जग कर रही है तो मैंने ऐसा किया किया कि वह ऐसा कर रहा है तो हर्दम ऐसा बोलते हैं कि अच्छा हो गया तो उसके लिए लोगों को उसका क्रेड़ दो तो अच्छा है लोगों का अच्छा लगता है और कभी बरावर होता नहीं है बुरा होता है जो भी कुछ हो जाता है तो उसक का discreet आप लोगस में आप ताकत बढ़ेगे कि यह जो हुआ है मेरी वज़े से हुआ है तो फिर आगे जा कि ऐसा नहीं होना जाए उसके लिए मैं क्या करूं कि यह जाएंगा नहीं अच्छानिवा तो फिर हम क्या है फिर हम वहां खड़े नहीं है कि जो भी कुछ भुरा मेरा कंट्रोल परिसिति के हाथ में और परिसिति जैसा बोलेंस वेसरे लाइब सबयाइब गयाए तोार दिम्मदारी या में गया और मतल्ब benefici करना मतलब में भूआ रिजल लगना शी वह तो देखनल का में ले रहा हूं और मैं क्यों बाद भी बुखार आ आप बोलेंगे मैं क्या करो आपका बच्चा चार साल का आपके बच्चे को बुखार आ गया तो मैं क्या करो ऐसा बोले तो फिर कुछ नहीं हो सकता मगर चार साल के बच्चे को बुखार आया तो माबापने यह देखना पड़ेगा कि उन्होंने ऐसा क्या किया या क्या नहीं कि आपकी जिन्दगी जैसे आप कहेंगे वैसे जाएंगे तो ये जिम्मेदारी मतलब आप जीवन में ऐसा जीवन जीरे सुबह से रात तक कि मैं जहां भी जो भी काम कर रहा हूं जिसके साथ में भी काम कर रहा हूं जो भी वात्तावर में काम कर रहा हूं जो परिसिते में काम कर रहा हूं तो परिसिते में जो भी मैं कर रहा हूं और जो भी निकाल आ रहे उसके जो भी रिजल्स आ रहे उसके लिए कारणी बुत मैं हूं मैं उसका कारण हूं और वहां में खड़े रहे के देखूंगा कि मैं तो आपको यह अच्छा लगा तो जरूर यह हमारा चैनल सब्सक्राइब करो लाइक करो शेयर करो जिन्दगी में देखो लोग ऐसे ही करते रहते हैं तो लोगों को यह जो मैं बोल रहा हूं यह बात जज गई और इस तरह से लोगी दी जिना चालू करते हैं तो लोग उनके जिन्दगी में बहुत असामानी रिजर्ट्स पैदा कर सकते हैं प्रोडूस कर सकते हैं तो आपके वाट्सेप के ग्रूप के उपर शेयर करो फेस्बूक के उपर शेयर करो हमारा जो हॉस्पिटल है वहां हम सबके लिए मानसिक स्वास्त और वैसनमुक्त भारत इसके बेसाई जाएगा, काइसा कि आप जब लोगों को शेयर के लोगों मालूम हो जाएंगा कि इस तरह से जिवन जा सकता है, लोगों को मानसिक भीमारी होंगी नहीं, लोगों को इप्रेशन नहीं आए और लोगों के रिलेस्शनिप हूं रिष्ते बहुत अच्छे हो हमारे hospitals है अकोला नागपुर पुने मुंबई भाम मनोविकार और व्यसन व्यसनी जो लोग है शरावी उनका इलाज हम करते हैं तो जोरी वीडियो शेर करो और थैंक्स पर वाचिंग थैंक यू वेरी मच